जो भारतीय संविधान की अनुसूची है उसको याद करते हैं कहानी के माध्यम से। तो देखते हैं कहानी क्या है कि इस हम एक घर होता है और घर में बहुत सारे लोग रहते हैं। तो घर को चलाने के लिए क्या होता है, पैसे की आवश्यकता होती है। तो पैसे कमाने के लिए क्या होता है, हम लोग नौकरी करते हैं। तो नौकरी करते हैं तो हमें वहाँ से वेतन, भत्ता और पेंशन मिलता है। तो ये जो हमें वेतन, भत्ता और पेंशन मिलते हैं, इनका हम लोग गलत उपयोग ना करें, इसके लिए हमें क्या शपथ दिलाई जाती है। तो ऐसे हम लोग याद कर सकते हैं। तो इसको देखते हैं कि कैसे ये कहाँ होगा। जो अनुसूची, प्रथम अनुसूची है, उसमें हमें घर मतलब घर मतलब जो हमारा भारत है वो हमारा एक घर है, जहाँ पे 28 राज्य हैं और 9 संघ शासित क्षेत्र का उल्लेख किया गया है। और जो दिल्ली की राष्ट्र राजधानी है उसे संविधान के उनहत्तरवें संशोधन के द्वारा बनाया गया है। और जो दूसरी अनुसूची है उसमें वेतन, भत्ते और पेंशन के बारे में है। जो राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारी हैं उनके वेतन, भत्ते और पेंशन आदि का उल्लेख किया गया है अनुसूची दो में। ये पदाधिकारी कौन-कौन से हो सकते हैं? राष्ट्रपति हो सकता है, राज्यपाल हो सकता है, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हो सकते हैं, और विधानसभा के अध्यक्ष उपाध्यक्ष हो सकते हैं, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति हो सकते हैं, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हो सकते हैं, इत्यादि लोग हो सकते हैं। और जो तीसरी अनुसूची है इसमें जो हमारे भारतीय राज व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारी होते हैं इनको शपथ दिलाई जाती है, मतलब पद ग्रहण करने के समय जो शपथ दिलाई जाती है उसका विवरण दिया गया है अनुसूची तीन में। आइए आगे की अनुसूची देखते हैं। आगे देखते हैं क्या होता है जब हमने पैसा कमा लिया, शपथ ले ली, तो हमने जब शपथ ली है तो अब क्या करेंगे, हम अपने जो अपने राज्य मतलब भारत में जो राज्य और संघ शासित क्षेत्र है उनका राज्यसभा में प्रतिनिधित्व करते हैं। जब हम लोग प्रतिनिधित्व करने राज्यसभा जाते हैं तो वहाँ पे देखते हैं जो अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजाति के लोग हैं वो वहाँ अपने अपने क्षेत्र में प्रशासन और नियंत्रण बहुत अच्छे से करते हैं। तो हम लोग ने देखा कि जो भारत में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य के जनजाति क्षेत्र हैं उन्होंने बहुत अच्छे से प्रशासन कर रखा है। उसके बाद पता चला कि इनको जो जो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य के जनजाति क्षेत्र हैं उन उनके बीच में जो केंद्र सरकारें हैं वो राज्य के, के कुछ शक्तियां बंटवारा कर दिया उन्होंने। कैसे शक्तियां बंटवारा किया है, तो उन्होंने क्या किया, बंटवारा किया है। तो देखते हैं इनको क्या क्या है। जो चौथी अनुसूची इसमें राज्य और संघ क्षेत्र की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व के बारे में दिया गया है। और जो पांचवी अनुसूची है उसमें अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण का उल्लेख किया गया है। छठी में मेघालय, तो हमने देखा कि जो पांचवी अनुसूची में जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में दिया गया है, और जो छठी अनुसूची है उसमें मेघालय, असम, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्र के प्रशासन के बारे में प्रावधान दिया गया है। और जो सातवीं अनुसूची है इसमें केंद्र और एवं राज्य के बीच शक्तियों के बंटवारे के बारे में, जो केंद्र और, और के बारे में ये जो अनुसूचियां ये तीन भागों में बांटी गई हैं, एक संघ सूची है, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में जब हमारी ये अनुसूचियां बनी थी उस समय सत्तानवे विषय थे और इस समय अट्ठानवे है वर्तमान में। और राज्य सूची में जो राज्य सरकार कानून बनाती है वो राज्य सूची में आते हैं। और जब हमारी अनुसूची बनी थी तो उस समय छाछठ थे और इस समय बासठ विषय हैं वर्तमान में। और जो संवितरित संवितरित सूची है इसमें संघ और राज्य दोनों कानून बनाते हैं, बट जो कानून होता है वो संघ मतलब जो केंद्र सरकार कानून बनाती है उसको वैल्यू दी जाती है। और इसमें टोटल सैंतालीस विषय थे जब अनुसूची बनी थी और इस समय टोटल बावन विषय हैं। आइए आगे देखते हैं। जो आठवीं अनुसूची है इसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है और जब ये अनुसूची बनी थी उस समय चौदह भाषाएँ थी। इसके बाद क्या किया गया है, कुछ संविधान के संशोधन के द्वारा और भाषाएँ जोड़ी गई, जैसे इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिंधी भाषा को जोड़ा गया है और इकहत्तर संविधान संशोधन के द्वारा कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषा को जोड़ा गया है और बानवे संविधान संशोधन के द्वारा मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो भाषा को जोड़ा गया है। तो अनुसूची आठ में टोटल बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। और जो नौवीं अनुसूची है इसमें क्या होता है, जो राज्य होते हैं वो आ, मतलब संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है कि मतलब जो राज्य के अधिकारी होते हैं आपकी संपत्ति को कैसे अधिग्रहण कर लेते हैं, हैं तो ये दिया गया है। और इसमें क्या होता है, आप चुनौती नहीं दे सकते, बट क्या संविधान संशोधन पहले एक के पद के द्वारा आप इसको न्यायालय में चुनौती दे सकते हैं। और जो दसवीं अनुसूची ये दल बदल से संबंधित अनुसूची है और इसको बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुसूची में जोड़ा गया है। तो आप देखते हैं जो आपकी बची हुई दो अनुसूची हैं, एक ग्यारहवीं अनुसूची है, इसमें पंचायती राज संस्थाओं को कार्य करने के लिए बताया गया और इसके तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया है। और जो आपकी बारहवीं अनुसूची, इसमें शहरी क्षेत्रों की स्थानीय स्वशासन संस्थाओं को कार्य करने के लिए बताया गया है और ये चौहत्तरवें सेवेंटी फोर संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching this video.